तो विपक्षी एकता की बैठक से पहले सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आप संजय सिंह को सुन रहे थे, जिनका साफ तौर पर कहना था कि बैठक में अध्यादेश का मुद्दा तो उठाएगी आम आदमी पार्टी। और इस पूरी तमाम जानकारी पर इस वक्त हमारे दो संवाददाता हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं, सौरभ कुमार और साथ ही साथ ऋषिकेश भी जुड़ गए हैं। सबसे पहले मैं सौरभ का रुख करना चाहूंगी। सौरभ, जो कल एक अहम बैठक विपक्षी नेताओं की होने वाली है, किस तरीके से इसको देखा जाए, क्या ये एक शक्ति प्रदर्शन होगा?
जी बिल्कुल, यह शक्ति प्रदर्शन ही है और इसके लिए बिहार के मुख्यमंत्री लगातार पिछले छह महीनों से कोशिश कर रहे थे, सभी नेताओं से जाकर वन टू वन मुलाकात कर रहे थे। मैं बताना चाहूंगा कि मैं इस वक्त लालू प्रसाद यादव के आवास के ठीक बाहर मौजूद हूं और अब से कुछ ही देर के बाद बंगाल की जो मुख्यमंत्री ममता बनर्जी है वो पटना एयरपोर्ट पहुंचेगी और सीधा यहां पर आकर लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करेगी। और मेरे ठीक आप बाएं हाथ पर देख सकते हैं यह मुख्यमंत्री आवास है और कल करीब ग्यारह ग्यारह बजकर तीस मिनट पर इसी मुख्यमंत्री आवास में विपक्षी दलों का बैठक होगा। और सबसे बड़ी बात है कि ममता बनर्जी के अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री और पंजाब के मुख्यमंत्री केजरीवाल और भगवंत मान भी करीब आधे घंटे के बाद पटना एयरपोर्ट पहुंच जाएंगे और सीधा गुरुद्वारा जाएंगे, वहां मत्था टेकेंगे। और उसके बाद उम्मीद यह जताई जा रही है कि देर रात केजरीवाल जो हैं वह बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से भी मुलाकात करेंगे और सारे जो और बड़े नेता हैं वह कल सुबह में पटना एयरपोर्ट पहुंचेंगे और सीधा बैठक में शामिल होंगे। रही बात बैठक की, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जदयू के तरफ से यानी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के तरफ से यह दावा किया जा रहा कि 18 विपक्षी पार्टियों के नेता इस बैठक में शामिल होंगे। निश्चित तौर पर जो बातें होगी वो सबसे पहले कोऑर्डिनेशन कमेटी को लेकर होगी कि सबसे पहले कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई जाए और उसके बाद आगे की प्रक्रिया शुरू होगी। निश्चित तौर पर बातें उससे अगर आगे निकलेगी तो उससे आगे जाकर बात सीट शेयरिंग को लेकर होगी।
सौरभ, एक बार हम दर्शकों को बताना चाहेंगे, ममता बनर्जी जो है वो पटना पहुंच चुकी हैं।
और मुझे जैसी जानकारी है।
देखिए, पटना में कल महागठबंधन को लेकर विपक्ष की बैठक है और उसे लेकर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री पटना पहुंच चुकी हैं और अब से कुछ देर बाद ही आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करेंगी। सौरभ, आपके पास आऊंगी, अब अपने सहयोगी।